Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये है Maulvi Geography का लास्ट पार्ट। इसमें मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ और इससे पहले जो मैं और पार्ट कराई थी उसमें ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों करा चुकी थी, लेकिन सब्जेक्टिव का कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रह गया था जो कि मुझे कवर कराना था, लेकिन उस video में नहीं कंप्लीट करा पाई। तो इस video में सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। तो चलिए video को मैं शुरू करती हूँ। उससे पहले आप लोग video को जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने तमाम दोस्तों को, और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तब सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये है long type questions with answer. यहाँ पे मैं जितने भी क्वेश्चन कराऊंगी हर एक क्वेश्चन लॉन्ग रहेंगे। कोई भी क्वेश्चन आ गया तो आप लोग समझ लो एक क्वेश्चन से पाँच मार्क्स मिल ही जाएंगे, ठीक है। लॉन्ग टाइप क्वेश्चन कितने मार्क्स का पूछा जाता है ये भी मैं यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ। तो पाँच से छः मार्क्स का पूछा जाता है, किसी किसी पेपर में छः मार्क्स के भी होते हैं, किसी किसी में फाइव मार्क्स के होते हैं। और शॉर्ट टाइप कितने मार्क्स का पूछा जाता है तो थ्री से फोर मार्क्स का, ठीक है। किसी किसी में तीन मार्क्स, कोई कोई चार मार्क्स का सवाल रहता है। मेनली यहाँ पे आप लोग को जानना है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आप लोग को बताती हुई चलती हूँ और यहाँ पे आंसर भी बताती हुई चलूँगी। तो सबसे पहला सवाल देखिए, सवाल नंबर वन, इंसानों की फितरी ततबीक की तशरीह कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन है और यहाँ पे आप लोग को तशरीह करना है। जहाँ जहाँ पे तशरीह आप लोग समझ लीजिए कितने लॉन्ग आंसर्स बनने वाले हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जवाब भी बताती हुई चलती हूँ। सबसे पहला सवाल का जवाब देखिए, फितरत और नबी नो इंसानुल नेफत अनासर हैं, ठीक है, और उन्हें मजमूई तौर पर देखना चाहिए। फितरत और इंसान अंदरूनी तौर पर एक दूसरे में गंधे हुए हैं, जहाँ इंसानों ने हमारे तबई माहौल को काफ़ी हद तक बदला है, ठीक है, वहीं उस माहौल ने भी बदले में इंसानी ज़िंदगी को मुतासिर किया है। इंसान अपने तबई माहौल के साथ टेक्नोलॉजी की मदद से तफ़ाइल करता है। ये अहम नहीं है कि इंसान का पैदा करता है या किस चीज़ की तख्लीक करता है, बल्कि सबसे ज़्यादा अहम बात ये है कि वह किन आलात व तकनीक, ठीक है, तकनीक की वजह से उन अशिया को पैदा करता है या उनकी तख्लीक करता है। टेक्नोलॉजी समाज की सकाफ़ती तरक्की का आईनादार है, ठीक है, आईनादार है। इंसानों ने फ़ितरी उसूलों को अच्छी तरह समझने के बाद टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ दिया। मिसाल के तौर पर रगड़ और गर्मी के तसव्वुर की समझ से हमने आग को तलाश कर लिया। इसी तरह डीएनए और नस्ली उलूम की समझ से हम उस काबिल बन गए कि कई बीमारियों पर फ़तह पा सकें। हमने फ़ज़ाई तहरीकात के उसूलों का इस्तेमाल करके तेज़ रफ़्तार हवाई जहाज़ों को बनाया। टेक्नोलॉजी इंसानों को जकड़ने वाले माहौल की बेड़ियाँ खोलती है, ठीक है। ये था फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल टू, इंसानी जोग्राफिया के दायरा कार पर एक नोट लिखिए, ठीक है, इस पर एक नोट लिखना है। तो जवाब देखिए, जिस तरह इल्म दौलत का ताल्लुक कीमत वगैरह से और सतह ज़मीन के ज़ेरे या अंदरूनी इल्म का ताल्लुक हिजर या चट्टानी हिस्सा से है, ठीक उसी तरह जोग्राफिया का असल महूर मकान है, जिसमें कहाँ और क्यों जैसे अहम सवाल का जवाब देने की कोशिश की जाती है। इंसानी जोग्राफिया का दायरा मुताला बहुत वसी है, क्योंकि इंसानी जोग्राफिया में फलाह व व बहबूद या इंसानी मकतब फ़िक्र का ख़ुसूसी ताल्लुक़ लोगों के समाजी फ़लाह व बहबूद के मुख्तलिफ़ पहलुओं से है, ठीक है। ये था पहला। यहाँ पे फिर आप लोग देखिए यहाँ पे काफ़ी लॉन्ग आंसर है, तो यहाँ पे आप लोग मेन मेन पॉइंट यहाँ पे देख लीजिए। जैसे ये लाइन आप लोग अंडरलाइन कर लीजिए और यहाँ पे आप लोग देखिए इस तरह इंसानी जोग्राफिया बहुत ज़्यादा बीन मज़ामीन यानी कि इंटरडिसिप्लिनरी फ़ितरत का हामिल है, ठीक है। ये सब आप लोग पॉइंट बस देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी लॉन्ग है, इतना ज़्यादा आप लोगों को लिखना भी नहीं है। आप लोग चार पाँच छः लाइन याद कर लेंगे, वो आप लोग पूरा अच्छे से लाइन से लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को मेनली यही सब जानना था। फिर क्वेश्चन थ्री देखिए, यानी कि सवाल थ्री, आबादी की देही शहरी साख्त बयान कीजिए, ठीक है। देही यानी कि देहात, शहर यानी कि आप लोग पता ही है शहर, तो इन दोनों की खसूसियात आप लोगों को बयान करना है या फिर यहाँ पे कह लो साख्त बयान करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देहात के बारे में आप लोग तो बहुत कुछ जानते होंगे, वो लिख देंगे। शहर के बारे में आप लोग भी कुछ कुछ जानते ही होंगे, ये सब आप लोग लिख देंगे। तो यहाँ पर कुछ बताने की मुझे नहीं लगती ज़रूरत है, और अगर आप लोग को पढ़ना है, समझना है किस तरीके से लिखना है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। फिर मैं लेकर चलती हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन फोर यहाँ पे क्या है, नकल व हमल और मवासलाती खिदमात की अहमियत का तफसीली तज़किरा कीजिए, ठीक है। यानी कि ट्रांसपोर्ट के बारे में यहाँ पे बताना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है नकल व हमल यानी कि ट्रांसपोर्ट एक खिदमत या सहूलत है जिसके ज़रिए अवाम, ये आप लोग जानते होंगे ट्रांसपोर्ट, ये आप लोग यहाँ पे खुद से ही बना के लिख सकते हैं। इसके ज़रिए हम लोग इधर से उधर जाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, इसके ज़रिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे सामान इस पर रख के एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाई जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग खुद से भी बना के लिख सकते हैं, और अगर आप लोग को नहीं आ रहा फिर भी बनाने तो यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। ऐसे मेनली मुझे जो चीज़ समझाना है वो मैं बताते हुए चल रही हूँ। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे क्या, और ये सब देखिए इसी में आंसर्स दिया हुआ है, ये सब क्या है वो भी मैं आप लोगों को बताती हूँ। ये ट्रांसपोर्ट से ही रिलेटेड है, यानी कि यहाँ पे आप लोग देखिए, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं जो मुख्तलिफ मुकामात जो नीचे दिया हुआ है, ये सब एक दूसरे के साथ मिलकर एक जाल बना लेते हैं, यानी कि नेटवर्क। जैसे यहाँ पे आप लोग ऊपर देखिए क्या था, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट से ही रिलेटेड है कम्युनिकेशन। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए उससे रिलेटेड है कम्युनिकेशन से टेली कम्युनिकेशंस। तो इन सभी के बारे में आप लोग को जानना है, ठीक है। टेली यहाँ पे आप लोग देखिए मुवासलात, ये सब के बारे में आप लोग को जानना है। फिर मैं लेकर चलती हूँ आप लोग को दूसरे क्वेश्चन की तरफ, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन आप लोग को ऑब्जेक्टिव में पूछे जाएंगे और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में किस तरीके से पूछे जाएंगे ये मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए क्वेश्चन है तग़य्युर आबादी के तीन अज्जा क्या हैं, ठीक है। ये आप लोग का सब्जेक्टिव में इस तरीके से रहेगा, सिर्फ ये क्वेश्चन यहाँ पे दिया रहेगा, लेकिन सब्जेक्टिव में के जैसे सब्जेक्टिव में शॉर्ट टाइप में और लॉन्ग टाइप में दोनों टाइप से पूछे जाते हैं। तो ये है लॉन्ग टाइप, तो लॉन्ग टाइप में इस तरीके से पूछा जाएगा तग़य्युर आबादी के तीन अज्जा क्या हैं, तो आप लोग यहाँ पे ऐसे लिखोगे। और सब वो शॉर्ट टाइप में जो तीन से चार मार्क्स में पूछे जाते हैं सवाल, तीन मार्क्स का जो सवाल पूछा जाता है उसमें रहेगा तग़य्युर आबादी के तीन नाम लिखें, ठीक है। तो आप लोग तीन नाम लिख देंगे। और यह पे ऑब्जेक्टिव में कैसे बनेगा, तो तग़य्युर आबादी के कितने अज्जा होते हैं, ठीक है, इस तरीके से रहेगा। तो आप लोग को वहाँ पे ऑप्शन दिया रहेगा, ऑप्शन ए में दो, ऑप्शन बी में तीन, ऑप्शन सी में चार, ऑप्शन डी में पाँच, इस तरीके से दिए रहेंगे। तो आप लोग को याद होना ज़रूरी है कि इसके कितने अज्जा होते हैं, तो कितने होते हैं, तो तीन होते हैं, ठीक है। ये आप लोग को तीनों के नाम याद रखना है, ठीक है। तो वो तो आप लोग को समझ में आ गया ऑब्जेक्टिव से किस टाइप से पूछा जाएगा, पूछा कितना यहाँ पे अज्जा होता है तो वहाँ पे आप लोग को मालूम होगा कि हाँ तीन तरीके के होते हैं, तो तीन में आप लोग टिक कर देंगे। सब्जेक्टिव में आप लोग को ये मालूम रहेगा कि सब्जेक्टिव में जैसे रहेगा कि तीनों अज्जा के नाम लिखना होगा, तीनों का आप लोग नाम लिख देंगे, तीनों नाम मालूम रहेगा तभी तो। और यहाँ पे जो लॉन्ग टाइम में क्वेश्चन पूछा जाता है, शॉर्ट टाइम में तो आप लोग सिर्फ नाम लिख दोगे, और जो लॉन्ग टाइम में क्वेश्चन रहेगा तो वहाँ पे आप लोग को एक्सप्लेन करना होगा कि पैदाइश क्या होता है, मौत क्या होता है, हिजरत यानी कि माइग्रेशन, ठीक है, डेथ रेट क्या होता है, बर्थ रेट, तो ये सारा कुछ आप लोगों को मालूम होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए तीनों का नाम दिया हुआ है। सबसे पहला तो यहाँ पे आप लोग देखिए अलिफ में पैदाइश, बे में मौत, जिम में हिजरत, और इन तीनों के बारे में भी यहाँ पे दिया हुआ है और इसका रेशियो भी शायद यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग फिर देखिए नेक्स्ट, जैसे यहाँ पे आप लोग देखिए यहाँ पे है पैदाइश, ठीक है, इसके बारे में आप लोग जान लेंगे। फिर यहाँ पे मौत, हिजरत, ठीक है, इस तरीके से आप लोग पढ़ लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, तो क्वेश्चन है यहाँ पे इंसानी तरक्की के चार अहम अज्ज़ाए तरकीबी का नाम बताएं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। इसी तरह यहाँ पे देखिए जिस तरह इमारत सतून पर कायम रहती है उसी तरह इंसानी तरक्की का ख्याल भी मसावात, पायदारी, पैदावार और बाइख्तियार बनने के तसव्वुरात पर कायम है। यानी कि यहाँ पे आप लोग को क्या कहना था, लिखना था, मतलब क्या चार अज्जा का नाम। तो चार अज्जा कौन कौन से हैं ये यहाँ पे आप लोग देखिए। तो सबसे पहला है मसावात, जिसके बारे में आप लोग को यहाँ पे पढ़ना होगा। फिर यहाँ पे देखिए पैदारी, जिसके बारे में आप लोग को यहाँ पे पढ़ना होगा। और तीसरा है पैदावार, ठीक है, और एक और है सबसे आखिरी में बा इख्तियार बनना, ठीक है। यही चार है, ये चारों अज्जा का नाम आप लोग को जानना है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, तो क्वेश्चन है यहाँ पे शरह पैदाइश और शरह अमवात के दरमियान फ़र्क वाज़े करना है, ठीक है, फ़र्क बताना है, डिफरेंस बताना है। तो सबसे पहला तो ये आप लोग देख सकते हैं ऊपर वाले क्वेश्चन में भी, इससे ऊपर के ऊपर वाले क्वेश्चन में था इस टाइप का क्वेश्चन। तो इन दोनों के बारे में आप लोग पढ़ लेंगे तो दोनों में आप लोग फ़र्क बता देंगे और लिख देंगे, ठीक है। फिर देखिए दूसरा सवाल यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन है दुनिया की आबादी की तकसीम और कसाफ़त को मुतासिर करने वाले अवामिल को बयान कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दिया हुआ है ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, ठीक है, जिसे ज्योग्राफियाई अवामिल कहते हैं, मुआशी अवामिल, ठीक है। उसके बाद है समाजी और सकाफ़ती अवामिल, यानी कि यहाँ पे देखिए इंग्लिश में भी दिया हुआ है ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, इकोनॉमिकल इकोनॉमिक फैक्टर और यहाँ पे सोशल एंड कल्चरल फैक्टर्स, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में आप लोग जान लीजिए, नीचे यहाँ पे इसके बारे में दिया भी है।
ठीक है। इससे अलग अलग टाइप से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे ज्योग्राफिकल फैक्टर क्या होता है, यानी कि ज्योग्राफियाई अवामिल क्या होता है और वो कितने तरीके के होते हैं, ये सारा कुछ यहाँ पे जानना होता है। जैसे यहाँ पे देखिए इसके बारे में दिया हुआ, और यहाँ पे देखिए पानी की दस्तयाबी, ये सब इसी के अंदर आता है, ठीक है, इसका फीचर्स है। तो ये सब के बारे में आप लोग ज़्यादा जान लीजिएगा तो बेहतर होगा आप लोग के लिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट एक चीज़ यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ और सबसे इम्पॉर्टेंट ही है ये, ठीक है। तो ये आब व हवा, इसके बारे में हर साल पूछे जाते हैं और दो तीन सवाल, मतलब कि इसी टॉपिक से दो तीन सवाल पूछे जाते हैं, तो ये आप लोग जान लीजिएगा। आब व हवा के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। फिर देखिए मिट्टी, इसके बारे में क्या ही पढ़िएगा, फिर भी यहाँ पे आप लोग को पढ़ना दिया हुआ है तो। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए मुआशी अवामिल, जैसा कि ऊपर मैं आप लोग कहीं उन सभी के बारे में आप लोग को थोड़ा बहुत जानने की ज़रूरत है। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए समाजी और सकाफ़ती अवामिल, ये सब के बारे में आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नाइन क्या है, आबादियाती अबूर के तीन मराहल को बयान कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया हुआ है, ठीक है, नीचे सबसे पहले तो इसके बारे में, ठीक है, अब आबादियाती अबूर ये क्या है सबसे पहले तो इसके बारे में जानना होगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी, ठीक है, इनके बारे में पहले आप लोग जानेंगे। Then इसके जो पूछ रहा है कि नाम, ठीक है, यहाँ पे क्या पूछ रहा था, तीन मराहल को बयान करना है, ठीक है, तीनों मराहल का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। फर्स्ट है फर्टिलिटी, ठीक है, फिर मोर्टेलिटी, फिर है एक्सपेक्टेंसी। तो इन सभी के बारे में आप लोग को पढ़ना है और समझना है। एग्जाम में इन सभी का अलग अलग से भी सवाल बन सकता है कि यहाँ पे जैसे सवाल बन सकता है यहाँ पे फर्टिलिटी क्या होता है, या फिर ये भी सवाल रहेगा आबादियाती उबूर के कितने मराहल होते हैं, इस तरीके से सवाल भी बन सकता है। तो इस सभी के बारे में आप लोग को पढ़ना होगा। और यहाँ पे देखिए सवाल टेन, सबसे आखिरी क्वेश्चन इस video का, इन अवामिल को बयान कीजिए जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जिन्स व उम्र में और पेशावर पेशावराना साख्त में अदम तवाज़ुन के लिए ज़िम्मेदार हैं, ठीक है, यानी कि सेक्स कॉम्पोजिशन यहाँ पे दिया हुआ है, जिनसी दर्जा बंदी, ये सारे कुछ के बारे में आप लोग पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। एज स्ट्रक्चर हो गया, एज सेक्स पिरामिड हो गया, या फिर expanding population, content population, content, ठीक है, तो इन सभी के बारे में आप लोग को पढ़ना है। डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, फिर यहाँ पे आप लोग देखिए ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, सारा एक ही सवाल के अंदर है, ठीक है, जो आप लोग देख रहे हो तो सारा एक ही सवाल के अंदर है। ये सवाल आप लोग देख रहे हो, ये छोटा मोटा सवाल नहीं है, लग रहा है ये सवाल छोटा है, लेकिन इसका आप लोग जवाब देखोगे ना तो सारा कुछ आप लोग एक्सप्लेन करना है, हर एक टॉपिक हर एक पार्ट को एक्सप्लेन करना है, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, इसे भी आप लोग ज़रूर देख लेंगे। प्राइमरी एक्टिविटीज़ और सेकेंडरी एक्टिविटीज़, इन दोनों से भी सवाल बनते हैं, इन दोनों के बारे में आप लोग ज़रूर पढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ भी है, इब्तिदाई और सानवी सरगर्मियों के दरमियान फ़र्क वाज़ेह कीजिए, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटीज़ के बारे में बताना है, डिफरेंस करना है, ठीक है, डिफ्रेंशिएट वाला क्वेश्चन है, तो इन सभी के बारे में आप लोग पढ़ लेंगे। ये था कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा आप सभी को।
तो फिर मिलूंगी दूसरे video में दूसरे पार्ट के साथ।